गैस आज रूम बात करने वाले हैं six body parts man must save मतलब कुछ है six body parts जिसको आपको हमेशा shave करके रखना मतलब important है अगर आप शेव नहीं करते तो आपसे bad smell गगर आ सकती है और बहुत सारी इसे situation में आप काफी परसान हो सकते हो तो आपको इन six body parts को शेव करके रखना काफी important है हमेशा तो इस वीटो को लास देखते रहें बाइदेव इस वीटों ट्रॉमी मैंने में साहिल एंडाइम हीरोटीच बाइन फैशन गुरूमिंग अगर आप शेया है नहीं हो जोड़ लेखना शुबस्राइब करना साथ समय बहुत करना और इस पर टैप करना और इस वीटों पर फालो करते हो मेरे तुर सा फायदा हो जाएगा तो हम बिना कि इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं नंबर वन हमारे पास नोस हेयर अब यार नोस से काफी बंदों ऐसे होते हैं कि नोस से बाहर आ रहे होते हैं मतलल वो किता अजीब सा लगता है अब आप खुछी सब्सक्राइब करो कि मतलल आप डेट वगर आपे गए हो और आपके सामने मतलल खुबसूरत सी बंदी है वो बैठी वही है और उपर से आपके जो मतलल नोस में से आपके बाहर जाग रहे होंगे और आपकुछ खा रहे होगे तो भाई आप खुछी सोचो कि मतलल किती जदा अपकुछी सब्सक्राइब करें और वह काफी अगंदा ऐसा लगता है या फिर आप कहीं पर भी ऐसे इंट्रूव्य में कई हो और आपके नाग में से बाहर जाग रहोंगे तो बहुजा गंदा लगता है तो आर उसको आपक अपके नाग में से बाल भी बहुजा नहीं आने चीगें नहीं तो आप बहुत जागा अपना चांच से भाई लेगा अगर आपकी बात बनने वाली होगी तो बिगड़ी जागी तो इस चीज को ध्यान रखना पड़ेगा आपके रेख सक्ते हो और आर्मपेट अपर अब से नुकसान क्या होता है फर्स्ट बाद तो इससे आपके कब्डे गंद हो आते हैं मतलब खराब हो आती है मतलब गंदी बद्बू अगरा आती है अब किसी पास हो और आपको कुछ मतला ऐसा सीन वगरा भना रहे हो तो उस ताम पर आपको यह चीज है वह काफे डिस्टरब कर अब हमारे ना बैक पर काफे असे हेर वगरा आ जाते हैं जो की बिल्कुल अच्छे लगते दिखने में और मतलब काफे इरिटेट करते हैं अब खुछ सा पूस करो कि मतलब आपने ओयो वगरा बुक कर लिया बट वहां पर ओयो में जाने के बाद आपको जो सीन है मतलब ब अब बात कि अब बात दी है कि भाई मतलब बैक केर किरीं कैसे करें अब अब आपको फ्रेंड है वालु फ्रेंड है तो इसको बोल सकतो बैक के है किरने करने के लिए और या फिर भाई है तो आपने भाई से भी क्लीन करा सकते हो that's all fourth आपा पैसे फॉय प्राइवेट पार् जंगल सा उग्या होता है अगर आप इसो क्रीं नहीं करते पूरा नास मार दे प्रेसनाइलिटी नास मार देगा और आप मूह भाजब लागने बेसिकली क्या होते हैं और बहुत हों हों है पुस्टिफ हो गंदी आती है स्वस्ट वाज़ा हो देखा है और बढ़ बैडश्मे जाने वह बिलाब दिखाई देगा और कि इसमेल भूजा आएगी और बिल्कुई सब्सक्राइब भूजा नहीं होती हो आको प्राइवेट पार्ट की भूजा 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 थे खुछ्वार्टे हो अधर्वाइस आपको भूजा पुरूजा बुरी शिचुवेशन में फ तो सब कुछ ख़ता हो जागा फिफ्त मारा पास है वो यह है बैक नेक अब कई बार के आधाने कि मारे जो नेक पर मतलब बैक में जो है रहना वो आ जाते हैं जो कि दिखने में बिलुकुल अच्छा नहीं लगता और सबस्कोर कि आपने टी-शिट पर पहन रखी और आप ऐस इसके लिए आपको वी त्रीमर वगरा यूज कर सकते हो या फिर आपने और अपने लगार से या फिर आपने फ्रेंड वगरा सकते हो वो जा सही रहे लेगा। लेकिन आपके बैक नेक पर अगर आउर आपके आपको सभी दिखने वाले और बेसिकली बहुत सरे बंदों के जाते हैं तो आपको इसको क्लीन करना काफे इंपॉर्ट है स्थिक्स लास्वान पास है वह है नेक बियर्ड अब बहुत सर बंदों कि नेक पर भी बियर्ड आजाती है जो कि दिखने में बिल्कुवी सहीं लगता अब इसके डिसाडवांटिस है कि अगर नेक बियर्ड आजागी तो फर्स्ट बात इससे कि आपको जोलाइन वह शार्प नहीं दिखती है अबिध खरपोस कर रहें हैं अब वह अब भूजा वार्ड रहें तो मिल्कुवी सहीं दिखाए देगी तो मतलब पिल्कुवी सहीं दिखाए देगी बट अब पर अब 2 point रあっ Не कर अब भूज कि नेगि तो आपकी जोलाइन वह काफी शार्प दिखायते वाली है जैसे आप मेरी खुजी नहां पर नोडिस कर सकते हो तो आप खुजी देख सकते हो तो यह मतलब जो मेरी जालाई वो कितिए शार्प दिखाई दे रही है और जस्ट आपके जो नेक के हे रहे हैं वो हमेंसे आपको क्लीन करके रखना काफे इंपॉरंट है